Let me down slowly का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Let me down slowly का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो मान लीजिए कोई बुरी खबर मिलने वाली है या कोई बुरी खबर है तो हम सामने वाले को कहते हैं भाई कोई बुरी खबर है या कोई डिसअपॉइंटमेंट है, तो वो मुझे एकदम से मत बताना, मुझे धीरे धीरे उसका एहसास कराना। या फिर मान लीजिए कोई व्यक्ति किसी रिलेशनशिप में है और वो चाहता है कि भाई आप मुझे एकदम से इस रिलेशनशिप को छोड़ कर ना जाएं या इस रिलेशनशिप को ना तोड़ें, यानी कि धीरे धीरे आप जो है मुझसे दूरियां बनाएं या इस रिलेशनशिप को धीरे धीरे समाप्त करें, एकदम से ख़त्म ना करें, तो वैसा कहने के लिए कहा जाता है Let me down slowly, यानी कि धीरे धीरे मुझे डाउन करना या धीरे धीरे मुझसे दूरी बनाना।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।